हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बिल्कुल चटपटी रेसिपी आम पापड़ की। दोस्तों, इसे बनाना हद से ज़्यादा आसान है और बिल्कुल बाहर जैसे बनती है, या फिर कह सकते हो बाहर से भी ज़्यादा बेटर बनती है। दोस्तों, बनाने से पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और जो साथ में दी हुई घंटी उसे भी ज़रूर दबा दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आम पापड़ की चटपटी रेसिपी। आम पापड़ बनाने के लिए मैंने लिया आम। दो बड़े आम को मैंने छील कर रफली कट कर लिया था। अब मैं इसमें डालूँगी चीनी। मैं इसमें आधा बाउल चीनी के डाल रही हूँ। दोस्तों, मैं इसमें ज़्यादा मीठा नहीं डाल रही क्योंकि मैं इसे चटपटा बनाना चाहती हूँ। अगर आप चाहो तो थोड़ी सी चीनी और डाल सकते हो, अगर आप मीठा चाहते हो तो। अब हम इसे ढककर ग्राइंड कर लेंगे। आम को काफ़ी अच्छी तरह से मैंने पीस लिया है। अब हम इसे डालेंगे कढ़ाई में। हम इसे कढ़ाई में डायरेक्ट डाल देंगे, इसमें घी या तेल दोनों ही नहीं डालेंगे। अब हम इसे लगातार मिलाते रहेंगे, इसमें लम्स नहीं आने देना। दोस्तों, अगर आपके पेस्ट में छिलका या धागे वाला आम हो तो आप इसे एक बार ज़रूर छान लें। पाँच या छः मिनट हो चुके और पेस्ट भी काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी इलायची पाउडर। दोस्तों, अगर आप चाहो तो इलायची पाउडर नहीं भी डाल सकते, ये कोई कंपलसरी नहीं है। और चाहो तो घर में भी पीस के इलायची पाउडर को डाल सकते हो। अब हम इसे तीन चार मिनट के लिए और मिला लेंगे। दोस्तों, मुझे पेस्ट को मिलाते हुए आठ मिनट हो चुकी हैं। अब गैस को ऑफ कर देते हैं। देख सकते हो फ्रेंड्स, पेस्ट कितनी अच्छी तरह से गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसे सुखाने के लिए प्लेट के ऊपर डाल लेंगे। दोस्तों, हमें सुखाने के लिए स्टील की प्लेट ही लेनी है। अब मैं इसके ऊपर लगाऊंगी घी। जब हम इसे उतारेंगे तो घी की वजह से जल्दी उतर जाएगा और आसानी से भी उतर जाएगा। चारों तरफ से फैला लेना है घी को इस तरह से। अब हम प्लेट के ऊपर डालेंगे बनाया हुआ पेस्ट। अब इसे चारों तरफ फैला लेंगे प्लेट के। हमें इसकी एक पतली लेयर बना लेनी है दोस्तों। इस तरह से हम चारों तरफ फैला लेंगे प्लेट के। अब हम इसके ऊपर डालेंगे काला नमक, जिससे ये और भी चटपटा हो जाएगा। अगर आप चाहो तो नहीं भी डाल सकते।
अब हम इसे सुखा देंगे धूप में। अगर धूप तेज़ है तो आप इसे एक दिन के लिए सुखा सकते हो, अगर धूप कम तेज़ है तो दो दिन के लिए सुखा दीजिए। एक दिन सूखने के बाद आम पापड़ कुछ ऐसा नज़र आ रहा है। मैंने इसे काफ़ी तेज़ धूप में सुखाया, इसलिए एक दिन से कम में सूख चुका है। अब हम इसके कॉर्नर को कट कर लेते हैं। चाकू से कट कर लेंगे। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में दी हुई घंटी उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, जिससे मेरे आने वाली न्यू वीडियो का अपडेट आपको आसानी से मिल जाएगा। इस तरह से हम साइड कॉर्नर को कट कर लेंगे। कट करने के बाद हम इसे साइड में से निकाल लेंगे। देख सकते हो फ्रेंड्स, कितनी ईजिली उतरने लग रहा है। घी लगाने के बाद काफ़ी आसानी से उतर जाता है ये, इसलिए घी ज़रूर लगाए दोस्तों। देख सकते हो फ्रेंड्स, हमारा आम पापड़ उतर के रेडी हो चुका है। कितना अच्छा कलर आया हुआ है, देखो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट लगने लग रहा है। अब कट कर लेंगे इसे। हम इसे स्ट्रेट कट कर लेंगे। मैंने इसे स्ट्रेट कट कर लिया है। अब हम इसे रोल कर लेंगे। कितना इजीली रोल होने लग रहा है दोस्तों। देख सकते हो फ्रेंड्स, कितने अच्छी तरह से रोल बन चुका है, कितनी परफेक्ट लेयर आई हुई है। इस तरह से हम बाकी को भी कर लेंगे। इस तरह से मैंने इसे रोल बना लिया है। देखने में बहुत ज़्यादा लाजवाब लगने लग रहा है दोस्तों। कलर भी कितना अच्छा आया हुआ है और लेयर तो देख सकते हो कितनी परफेक्ट बनी हुई है। और खाने में तो दोस्तों बहुत ज़्यादा चटपटा और बिल्कुल बाहर जैसा कह सकते हैं, बाहर से भी ज़्यादा अच्छा बना हुआ है। एक बार अगर आप इसे घर में बनाओगे तो रियली आप बिलीव नहीं करोगे, हमेशा ही इसे बनाओगे। अब मैं आपको पीसेस में भी कट करके दिखा देती हूँ। आप इसके जितने पीस चाहते हो उतने कट कर सकते हो। मैंने मैं आपको एक पीस उठा के दिखा देती हूँ। देख सकते हो फ्रेंड्स कितना अच्छा लगने लग रहा है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट बना है और लेयर भी कितनी अच्छी आई हुई है इसकी। खाने में भी तो बिल्कुल लाजवाब है दोस्तों ये। अब हम इसे रख देते हैं प्लेट के ऊपर।
दोस्तों, इस तरह से मैंने आम पापड़ को बना के रेडी कर लिया। खाने में बहुत ज़्यादा लाजवाब है दोस्तों। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। मुझे कमेंट करके भी बताएँ कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं दूसरी वीडियो में।